नमस्ते, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में आपको हम विद्याधन bihar plus scholarship के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसके माध्यम से अगर आपने मैट्रिक पास किया हुआ है तो आपको जो है पर ईयर दस रुपये का स्कॉलरशिप मिलने जा रहा है। इसके लिए जो है ऑनलाइन आवेदन भी शुरू कर दिए गए हैं और साथ ही साथ किस तरह से आपका सिलेक्शन होने वाला है, किस तरह से आपको स्कॉलरशिप दिया जाएगा, इसकी सभी जानकारी जो है पोर्टल पे आ चुकी है। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक लेकर ज़रूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करेंगे। और अभी तक आपने टेलीग्राम व्हाट्सएप चैनल से ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो फटाफट जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक हमने नीचे दिया हुआ है, जहाँ पे सबसे पहले जो अपडेट है वो देने की कोशिश की जाती है। देखिए, सबसे पहले विद्याधन के बारे में थोड़ा सा आप समझ लीजिएगा। किसी प्रकार की कोई सरकारी जो है विभाग नहीं है और ना ही किसी प्रकार की सरकारी स्कॉलरशिप है। बेसिकली आप सभी जानते हैं कि बहुत सारे जो संस्था है ना, वो बहुत सारे अलग अलग लोगों के द्वारा चलाया जाता है, जिसके माध्यम से जो भी मेधावी छात्र होते हैं, जो कि अच्छे मतलब अंक से पास होते हैं और उनको कहीं ना कहीं प्रोत्साहित करने के लिए, आगे की पढ़ाई करने के लिए स्कॉलरशिप दी जाती है। तो बेसिकली जो एक प्रकार का ऑर्गेनाइजेशन है जिसके माध्यम से आपको ये बेनिफिट दिया जा रहा है। हालांकि अगर आप फॉर्म को भरेंगे तो आपको जो है बेनिफिट मिलेगा, लेकिन कुछ पात्रता है जिसको आपको फुलफिल करना होगा, वही जो है फॉर्म को भरेंगे। तो इसके रिगार्डिंग जो है सभी जानकारी हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है। यहाँ पे आने के लिए आप चाहें तो easy to net dot com का इस्तेमाल कर सकते हैं। सर्च करेंगे, फर्स्ट में आपको वेबसाइट का लिंक मिलेगा जिसको ओपन करेंगे और यहाँ पे विद्याधन का जो लिंक है आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं vidyadhan scholarship, ठीक है, तो आपको लिंक मिल जाएगा। हालांकि हमने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक उपलब्ध करवा दिया हुआ है, जिसमें सभी जानकारी दी गई है, उसको पढ़ लेंगे और नीचे आपको लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले तो आपको इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए कि कौन लोग जो है फॉर्म को भरेंगे, किस तरह से आपका सिलेक्शन होगा, उसके बाद ही आपको अप्लाई करना है। तो जानकारी लेने के लिए, अप्लाई करने के लिए यहाँ पे स्कॉलरशिप के नीचे देखेंगे तो यहाँ पे अप्लाई का जो है एक बटन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये जो है सभी स्टेट के लिए चलता है, बिहार के ही लिए नहीं बल्कि आप अदर अदर स्टेट से हैं, किसी भी स्टेट से हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आंध्र प्रदेश हो गया, ठीक है, यहाँ पे बिहार है, गोवा है, गुजरात है, हिमाचल प्रदेश है। तो इस तरह से अलग अलग जो भी स्टेट है वहाँ पे चलाए जाते हैं और बहुत सारे जो बच्चे हैं ना उसका बेनिफिट लेते रहते हैं। तो अगर आप भी बिहार से हैं, मैट्रिक पास किए हुए हैं, तो आपको कहीं ना कहीं इसका बेनिफिट मिलना चाहिए, ठीक है। तो हम बेसिकली बिहार की ही बात करेंगे, ऑलमोस्ट देखेंगे तो सभी में थोड़ा बहुत चेंजेस होता है, आप अपने राज्य का चेक कर लीजिएगा। तो बिहार वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो इसमें बताया जाता है कि अगर आपने दसवीं पास कर लिया हुआ है और ग्यारहवीं में आप एडमिशन लेते हैं तो आपको जो है दस रुपया पर ईयर यहाँ पे स्कॉलरशिप देखने को मिलेगा, यानी कि आपका दो साल का होता है तो इसमें आपको दस रुपया पर ईयर मिलेगा। तो इसका मतलब ये है कि आपको जो है बीस रुपये तक स्कॉलरशिप यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी हम पात्रता की बात करें तो सबसे पहले आपका जो फैमिली इनकम है वो दो लाख से कम होनी चाहिए, यानी कि आपके जो भी पारिवारिक आय है वो दो लाख रुपए से कम होगा तभी जो है फॉर्म को भरेंगे, इससे अधिक है तो आप फॉर्म को नहीं भर सकते हैं।
बाकी आपने दसवीं पास कर लिया हुआ है, वो चाहे बिहार बोर्ड हो सकता है, आईसीएसई हो सकता है, सीबीएसई हो सकता है, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। लेकिन इसमें जो है परसेंटेज भी रखा गया है। इसमें बोला गया है कि अगर आपने पचहत्तर परसेंट से दसवीं पास किया हुआ है तो आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। अगर आपका सीजीपीए चलता है तो seven point five C G C G P आपका होनी चाहिए। बाकी जो भी यहाँ पे विकलांग है, अगर वो पैंसठ परसेंट से भी पास आउट है तो वो फॉर्म को भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। सिलेक्शन की हम बात करें तो इसमें जो है छोटा सा आपका इंटरव्यू होता है जो कि ऑनलाइन होता है, यानी कि टेस्ट होता है, उसके बिहाफ पे आपका सिलेक्शन होता है। यानी कि सबसे पहले शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएगा और उनका जो ऑनलाइन टेस्ट है, इंटरव्यू है, वो लिया जाएगा, उसमें आप सेलेक्ट हो हो जाएंगे, उसके बाद ही आपको स्कॉलरशिप देखने को मिलेगा। बाकी आप पंद्रह जून तक जो है फॉर्म को भर सकते हैं। तीस जून तक जो भी शॉर्ट लिस्टिंग है, स्क्रीनिंग है, वो हो जाएगा और पंद्रह से लेकर बीस जुलाई के बीच में आपका इंटरव्यू और टेस्ट चलेगा, ठीक है, जो कि ऑनलाइन चलेगा। बाकी कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होनी चाहिए, तो दसवीं का मार्कशीट हो गया, फोटोग्राफ हो गया और इनकम सर्टिफिकेट जो कि दो लाख से कम आपके पास होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी और भी स्टेट में चलता है, चाहे तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, जैसे कि अलग अलग स्टेट की जानकारी यहाँ पे दी गई है। और आप इसको हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके जो है हिंदी में भी इसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आपको किसी भी स्टेट का जो स्कॉलरशिप है अप्लाई करना है, तो नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे अप्लाई नाउ का बटन मिलेगा, जिस पे आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं, या फिर ऊपर भी आपको यहाँ पे लिंक देखने को मिल जाता है, यहाँ से भी आप लॉगिन करके या फिर रजिस्ट्रेशन करके अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो कहीं भी आप क्लिक कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे जो है अपना रजिस्ट्रेशन करना होता है, जिसमें अपना first name, last name, email ID जो भी आपका है, और उसके बाद जो भी उसका डोमेन है वो आपको बतानी है कि आपने जीमेल बनाया हुआ है। कई सारे लोग जो है याहू मेल बनाते हैं, तो जो भी आपका मेल होगा आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पे एक पासवर्ड डालेंगे, उसी पासवर्ड को कंफर्म करेंगे, जो भी पासवर्ड आपको अच्छा लगता है उसको आप क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, रजिस्टर के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी मेल आईडी है जो आपने दिया हुआ है उस पर जो है एक्टिवेशन एक लिंक भेजा जाएगा, यानी कि अपना मेल को चेक करना है, वहाँ पे एक्टिवेशन लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके अपना जो अकाउंट है उसको एक्टिवेट कर लेना है, ठीक है। एक्टिवेट करने के बाद जो भी आपके पास लॉगिन आईडी है, जैसे कि मान लीजिए आपका मेल आईडी, आपका यूजर आईडी हो गया और आपने जो भी पासवर्ड क्रिएट किया हुआ है उसको डालेंगे, लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे, तो आप यहाँ पे जो है लॉगिन हो जाएंगे। तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से डैशबोर्ड देखने को मिलेगा, जिसमें अलग अलग जो स्टेट का ऑनलाइन आवेदन करने का जो है लिंक आपको देखने को मिलेगा और सभी का जो है डेट भी आपको देखने को मिलेगा कि कब से लेकर जो है कब तक आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। आप नीचे आएंगे देखेंगे सभी स्टेट का है, जैसे गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, दिल्ली हो गया, उड़ीसा हो गया, ठीक है। तो अलग अलग जो है स्टेट का भी यहाँ पे आपको डैशबोर्ड में देखने को मिलेगा। जिस भी स्टेट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि हमें जो है बिहार के लिए अप्लाई करना है तो आप यहाँ पे देखेंगे पंद्रह जून तक जो है फॉर्म को हम भर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक करेंगे और जो भी जानकारी मांगा जाएगा, जैसे कि सबसे पहले आपका जो इंटरव्यू लोकेशन होगा वो ऑनलाइन होगा, कहीं जाना नहीं है, ऑनलाइन आपका होगा।
अपना यहाँ पे नाम लिखेंगे, जेंडर बताएंगे, मेल फीमेल दोनों जो है फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी पर्सनल मोबाइल नंबर आप यहाँ पे अपना लिख देंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ मैट्रिक के सर्टिफिकेट के अनुसार। उसके बाद अगर आपका व्हाट्सअप नंबर सेम है जो आपने नंबर यहाँ पे दिया हुआ है तो यस करेंगे, अगर सेम नहीं है तो यहाँ पे नो कर सकते हैं। अगर आप विकलांग हैं तो यहाँ पे यस करके बता सकते हैं किस प्रकार के विकलांग हैं, ठीक है, और उसका सभी जानकारी देंगे। नहीं है तो यहाँ पे नो करेंगे। यहाँ पे अपना जो पूरा एड्रेस है, जैसे कि परमानेंट हो गया, प्रेजेंट हो गया, उसको आप भरेंगे, दोनों सेम है तो आप यहाँ पे टिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे फादर और मदर का जो डिटेल्स है आपको भरना है, जैसे कि आपका फादर का नेम क्या है, मदर का नेम क्या है, उनका मोबाइल नंबर, उनका ऑक्यूपेशन क्या है, मतलब कि वो किसान हैं या फिर क्या करते हैं, आप यहाँ पे बताएंगे। तो जो भी आपका कंडीशन होगा आप यहाँ पे बता सकते हैं। फिर उनका एजुकेशन यहाँ पे बता देंगे, कहाँ तक वो लोग पढ़े लिखे हैं, नो मतलब उनके पास एजुकेशन है तो आप बताएंगे कौन से एजुकेशन पास है, नहीं है तो नो भी एजुकेशन आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद मैट्रिक का जो भी डिटेल्स है, जहाँ से आपने मैट्रिक पास किया हुआ है, उस स्कूल का नाम क्या है, ठीक है, किस प्रकार का स्कूल है, गवर्नमेंट है, प्राइवेट है, आप यहाँ बताएंगे। फिर आपने कब पास किया था उसकी जानकारी बताएंगे। उसके बाद मीडियम आपका क्या था, हिंदी, इंग्लिश या फिर जो भी आपका मीडियम हो सकता है। फिर यहाँ पर अपना बोर्ड बताएंगे, तो बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड या फिर C B S E या I C S E जो भी है आप बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आपका परसेंटेज है तो परसेंटेज, सी जी पी ए है तो सी जी पी ए आप यहाँ पे बताएंगे, ध्यान रखेंगे 75% आपका होनी चाहिए, हालांकि जो विकलांग है उनका 65% यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है। बाकी आपने जहाँ भी इंटरमीडिएट में एडमिशन लिया हुआ है वो मतलब किस प्रकार का आप कोर्स कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आर्ट्स से आप इंटरमीडिएट कर रहे हैं, साइंस से कर रहे हैं, कॉमर्स से कर रहे हैं, या फिर आप डिप्लोमा करने वाले हैं, या फिर आप वोकेशनल जो कोर्स होता है वो करने वाले हैं, जो भी आपका कंडीशन है आप यहाँ पे उसका सिलेक्शन करेंगे, कहाँ से आप कर रहे हैं उसका जो है नेम लिखेंगे, फिर आप कब पास कर जाएंगे इसको वो बताएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पूरा जो है जो भी आपका इंस्टीट्यूट है उसका एड्रेस यहाँ पे लिखेंगे पिन कोड के साथ, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे जो भी इंस्टीट्यूट का कॉन्टैक्ट नंबर है, यानी कि कोई ना कोई नंबर होगा जहाँ से आप पढ़ाई कर रहे हैं, प्रिंसिपल का हो सकता है, किसी का नंबर हो सकता है। फिर यहाँ पे बताएंगे किस प्रकार के मीडियम से पढ़ाई कर रहे हैं। उसके बाद इंस्टीट्यूट का जो है टाइप क्या है, गवर्नमेंट है या फिर किस प्रकार से है, तो आप यहाँ पे बता देंगे। फिर यहाँ पे पीयूसी जो बोर्ड है वो बता देंगे, सेंट्रल का है या फिर स्टेट का है। तो इस तरह से जानकारी आपको भरना है। उसके बाद फैमिली का जो इनकम है और हाउस का जो डिटेल्स है आपको डालना है, जैसे कि आपका फैमिली इनकम कितना है, तो ध्यान रखिएगा 2 लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो फिर आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे फैमिली में किसी और को vidyadhan scholarship के लाभ मिला हुआ है तो आप यहाँ पे बता सकते हैं, नहीं तो जीरो कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे किसी प्रकार की आपके पास अचीवमेंट है, जैसे कि मान लीजिए कुछ हॉबीज़ है, आप यहाँ बता सकते हैं, नहीं है तो इसको छोड़ देंगे। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में देखेंगे कुछ आप ऐड करना चाहते हैं, अपने बारे में बताना चाहते हैं, किसी प्रकार की कोई भी जानकारी देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। बाकी आप vidyadhan scholarship के बारे में कहाँ से सुने हुए हैं, क्या आप अपने टीचर से जाने हैं या फिर स्कूल के जो भी टीचर होते हैं उनसे आप जाने हुए हैं, या फिर रिलेटिव हो गया, न्यूज़पेपर हो गया, एनजीओ हो गया, जहाँ से भी आपको पता चला है, या फिर सोशल मीडिया भी यहाँ पे दिया गया है, तो जो भी आपका माध्यम है वो बताएंगे, फिर उसका यहाँ पे नेम भी लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो भी मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है वो टेंथ का मार्कशीट है, फोटोग्राफ है, इनकम सर्टिफिकेट है, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट आपको देना पड़ेगा। यहाँ पे टिक करना है, फॉर्म को सबमिट करना है। हो सकता है कि इसके बाद जो है डॉक्यूमेंट भी आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो इस तरह से जो है आपको फॉर्म को भरना है। इसके लिए कोई भी आपको चार्ज नहीं देना है, बिल्कुल जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इसको भर सकते हैं। भरने के बाद क्या होगा कि आपका जो है शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा और उसके बाद ऑनलाइन जो है आपका इंटरव्यू होगा। सेलेक्ट होने के बाद ही आपको बेनिफिट मिलेगा। ग्यारहवीं क्लास में दस हज़ार और बारहवीं क्लास में आपका दस हज़ार रुपया मिलेगा। इस तरह से जो भी मैट्रिक पास हैं, अगर वो इंटर में एडमिशन लेते हैं तो उनको जो है दस हज़ार रुपया पर ईयर के हिसाब से दो साल में उनको बीस हज़ार रुपये के स्कॉलरशिप देखने को मिलेगा। तो मैंने जो है सभी जानकारी यहाँ बता दिया हुआ है। बाकी आप easy to net dot com पर आकर और इसका जो भी जानकारी है आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, और यहीं पे आपको लिंक भी मिलेगा जहाँ से आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो लिंक हम नीचे दिया हुआ है, उसको आप चेकआउट कर लेना और फॉर्म को भरना चाहते हैं तो वहाँ से फॉर्म को आप ज़रूर भर लेना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।